हेलो फ्रेंड वेलकम टू अनदर वीडियो तो फ्रेंड आज की वीडियो में हम एनालेसिस करेंगे रोसारी बायो टेक को तो फ्रेंड अगर मैं करेंट स्टॉक की प्राइज की बात करूं तो स्टॉक अभी चल ला है 810 की प्राइज में तो फ्रेंट जब से कंपनी लिस्ट हो रही है जुलाई 2020 में कंपनी लिस्ट होई थी अभी तक अपने इंवेस्टर को इसने 20% का रेटन जनरेट करके दे रहा है अगर मैं पिछले वन एर की बात करूं तो एप्रॉक्सी ये स्टॉक 11% के डिसकांट पे ट्रेट कर रहा है मैं कंपनी का पी देखूं तो फोली कलगा रहा है 41.55 का अगर मैं पीफी देखूं तो फोर पॉंट एट सेवन का अगर मैं इंडस्टी पी देखों कमपनी का वह लिकल के आ रहा है 17.64 का अगर मैं डेप्टिटो एक्योटी की बात करूं तो कमपनी पर बिल्कुल ना के बराबर करज है और करज की बात करूं ऐसे 0.08 का है यह हमाले काफी अच्छी बात है यह कमपनी काफी 17.47 के आसपास अगर मैं डिविडेंट इल देखो कमपनी की वह भी ना के बराबर है 0.06 के आसपास है कमपनी की बुक वैल्यू लिकल के आ रही है 165.92 अगर फेज वैल्यू देखों वह लिकल के आ रही है 2 अब सबसे पहले हम कमपनी का रिवेन्यू चेक करेंगे और रिव सब्सक्राइब देखेंगे मिल लिए अगर मैं कमपनी का रिवेन्यू और प्रॉफिट दोनों बढ़ रहे हैं अगर मैं कंपनी के सेर्होल्डिंग पै्टन देखों अगर मैं पर्मोटर के पास देखों पर्मोटर के पास 68.56 की हिस्तिषधारी थी अगर मैं Mishal Fund को देखो तो उनके पास 11.34 की हिस्तिषधारी थी और retail के पास 10.07 की हिस्तिषधारी AI25 वालों के पास 8.51 की हिस्तिषधारी थी और domestic वालों के पास 1.52 की देखने के लिए मिल लिए अगर हम इस year के जून के quarter के साथ इसका compare करें तो पर्मोटर के पास उतनी quantity बनी हुई है मिचल फंडे के पास एप्रोक्स 2% की हिस्सिदारी बढ़ गई है और retail के पास एप्रोक्स 3% की हिस्सिदारी यहां से कम हमको देखने के लिए मिल लिए है अगर मैं F5 अपको देखूं तो एप्रोक्स इनके हिस्सिदारी भी share में 1% कम हो चुकी है और domestic वाले की हिस्सिदारी भी 1% यहां पर हमको देखने के लिए बढ़ रही है तो means यह हमाले बहुत अच्छी बात है जो भी share return ने बेचे हैं वो domestic वालों ने, mutual fund वालों ने buy कर लिया है तो friend अब हम इसके technical analysis करेंगे तो friend मैंने आपके सामने रूसारी बायो टेक का weekly charge लगा दिया है अगर मैं share की listing की बात करूँ तो approximately 675 के आसपा share की listing होती है उसके पाद share में लगातार कुछ week तक हमको तेज़ी देखने के लिए मिलती है सेर अपना high बनाता है लगबा哥 1600 की price में उसके बाद share में downside की और आता है और अच्छा खासा यहां से हमको reversal देखने के लिए मिलता है फिर एक बाद share में तेजी देखने के लिए मिलती है फिर उसके बाद share में correction होता है और फिर से अपना bottom बनाता है लगबग 535 की price में तो उसके बाद share में फिर से हमको यहां से reversal देखने के लिए मिल रहा है तो approach जो support लिकल के आ रहा है share के लिए friends इस परकार से share में हमको लगाता है यहां पर गिरावट देखने के लिए मिल लिए तो उस type से मुझे लगता है कि जो इसका फिर सपोर्ट होगा 793 का इसको यह breakdown कर देगा उसके बाद यह second support के आसपास जाएगा इसका जो second support लिकल के आ रहा है वो लिकल के आ रहा है 650 के आसपास तो फ्रेंड अगर आप इस share में buy करने के बारे में सोच रहा है तो एक बार share को अपने support पर आने का wait कीजिए तब भी यहां पर position बनाने के बारे में आप सोचिए अगर मैं RSI indicator की बात करूँ तो RSI indicator अभी चल रहा है 51 के आसपास तो फ्रेंड जब RSI लगवर 30 के आसपास आ जाए तो फ्रेंड अगर RSI 30 के आसपास आती है तो आप इस share में position बनाने के बारे में अब उससे सूचिए क्योंकि share में यहां से reversal देखने के लिए हमको मिल रहा ह जब भी RSI 30 के आसपास आती है तो share में reversal हमको बार बार देखने के लिए मिल रहा है तो आप कुछ wait कीजिए अगर RSI नीचे आ जाती है 30 के आसपास तो share की price भी नीचे आ जाएगे 650 के आसपास तो आप यहां से अपने position बनाने के बारे में सोच सकता है तो friend अब मैं इसके analysis क करूंगा daily chart पे तो friend मैंने आपके सामने daily का चार्ड लगा दिया है रूसारी बायोटेक का अगर सबसे पहले मैं moving average देखू यहां पे 100 days और 200 days का moving average तो friend यहां पे share इन दोनों moving average के उपर trade कर रहा है यह हमाले daily chart में बहुत अच्छी बात है अगर मैं दूसरा indicator देखो RSI वो जो first support लिकल के आ रहा है वो लिकल के आ रहा है 790 के आसपास अगर आप इस जगह पर अपनी position बनाते हैं तो यहां पर सिर्फ अपनी quantity का 20% buy करिए अगर आपको यहां से फिर से share में गिरावट देखने के लिए मिलती है तो आप nest installment इस share में 657 की price पे लगाईए तो friend अगर मै daily chart पे देखो तो daily chart पे हमको share strong देखने के लिए मिल रहा है तो मेरे according daily chart में देखके मुझे लगता है कि share में अब ज़्यादा गिरावट नहीं होगी यहां से इसमें fresh देजी बनने के संकेत मिल रहा है तो friend अगर आप उपर वाली price पे कहीं फसे पड़े हैं अगर आपकी buying price क भी आपकी buying रहती है तो यहां से आपके लिए first target रहेगा approximately 1047 का तो यहां पे आपको share में 33% का profit देखने के लिए मिल रहा है अगर मैं आपको second target बताओं तो second target में share में आपको 48% का profit हो सकता है जो आपका target रहेगा वो रहेगा 1160 के आसपास तो आपको अगर मैं share में third target तो आपका target रहेगा वो रहेगा 1351 के आसपास अगर मैं आपको share का photo target बताओं यह रहेगा इसका all time high तो इस बार share में आपको 105% का return देखने के लिए मिल सकता है current price से तो friend अगर आप इस share में position में बनाना चाहते हैं तो एक बार खुद की research चरूर करिए चाहे तो अपने financial advisor से भी concern कर सकते हैं तो friend अगर आप लोग चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को subscribe करिए साथी comment section में comment करके यह भी बताए कि आने वाले समय में आपको next video की share के ओपर जीए